नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको आपका एक बार फिर से यूएसए के Industrial Region में। आज हम यूएसए के Industrial Region आज कंप्लीट करेंगे और इसके साथ ही हमारा जो यूएसए है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। यूएसए से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो सारे हमने किए, कंप्लीटली टॉपिक हमने किए हैं यूएसए में। और इसमें से हमें एक बड़ा क्वेश्चन श्योर मिल जाएगा यूएसए के पूरे पार्ट से। इसके अलावा शॉर्ट क्वेश्चन तो हमें मिलेंगे ही, बड़ा क्वेश्चन हमें इसमें से एक श्योर मिलेगा। तो यूएसए के Industrial Region जो है ये हमारा लास्ट टॉपिक चल रहा था, जिसका हमने बाकी पार्ट हम कर चुके हैं। आज इसका लास्ट पार्ट हम कर रहे हैं, लास्ट वीडियो यूएसए के Industrial Region से रिलेटेड। और इस फोटोग्राफ में भी आप देख सकते हो एक बार फिर से इसमें यूएसए के जो इतने भी Industrial Region है इस मैप में आपको एक बार फिर से दिखाए गए हैं। तो आज जो बचे हुए यूएसए के Industrial Region है उनके बारे में हम बात करेंगे और साथ ही इसके पश्चात हम चाइना जो है वो स्टार्ट करेंगे। और चाइना की जो फ़र्स्ट जो पार्ट है चाइना के रिलीफ या धरातल से रिलेटेड वो हम इसके बाद स्टार्ट करेंगे। और एक और बात मैं आप लोगों से ये बताना चाहता हूँ कि हाँ, ये अवश्य है कि हम मैंने अपने इन वीडियो में जो आपको कंटेंट है वो कुछ ज़्यादा ही एक्स्ट्रा दिया है। वो एक्स्ट्रा इसलिए दिया है क्योंकि हम जितना याद रखेंगे, याद करेंगे उतना हमें याद रहेगा नहीं। और एग्जाम के दौरान शॉर्ट तो अगर कम्प्लीटली ये क्वेश्चन बड़ा आता है यूएसए के Industrial Region से तो उतना हमें याद रहेगा नहीं वैसे भी, तो शॉर्ट ये अपने आप ही हो जाएगा। लेकिन यदि यूएसए के Industrial Region से किसी एक पर्टिकुलर औद्योगिक क्षेत्र के बारे में यदि हमसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तब हमारे सामने प्रॉब्लम आ जाएगी। इसलिए कंटेंट जो है मैंने ज़्यादा दिया है, आप कोशिश कीजिए इसको अलग-अलग यानी सेपरेट Industrial Region के अकॉर्डिंग याद करने की और उन्हें कंबाइंड करके एक कंप्लीट शॉर्ट क्वेश्चन के रूप में, इसे एक बड़े क्वेश्चन के रूप में तैयार करने का प्रयास कीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं यूएसए का के Industrial Region से रिलेटेड बचा हुआ पार्ट। लेकिन एक बात और मैं आप लोगों को यहाँ पर कहना चाहूँगा कि जो यूएसए के Industrial Region से रिलेटेड वीडियो नंबर टू मैंने जो डाला था, अभी तक उसके जो व्यूअर्स हैं उनकी संख्या भी कम ही है। तो आप जो जितने भी मैंने ये वीडियो आप लोगों के लिए डाले हैं उनको आप कंप्लीटली देखिए और उनसे जो आपको इम्पोर्टेंट लगे वो सारी के सारी चीज़ें जो आप अपने नोट्स में उनको आप तैयार कीजिए। और तो जो वीडियो नंबर टू है उसको भी आप लोग देखिए जिसने भी अभी तक नहीं देखा है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं यूएसए के Industrial Region video number four and last. आज इसी के साथ हमारा यूएसए जो है वो कंप्लीट हो जाएगा और इसके बाद हम चाइना स्टार्ट करेंगे।
तो नेक्स्ट छठा जो यूएसए का औद्योगिक प्रदेश है वो है कानवा घाटी औद्योगिक प्रदेश। औद्योगिक प्रदेश है यूएसए का कानवा घाटी औद्योगिक प्रदेश। ये जो औद्योगिक प्रदेश है ये पश्चिमी वर्जीनिया जो स्टेट है उसमें मौजूद है। पश्चिमी वर्जीनिया राज्य में ये स्थित है और ये पूर्व में गोली ब्रिज से स्टार्ट होता है और पश्चिम में नीट्रो तक लगभग 60 मील की लंबाई में ये Industrial Region जो है वो फैला हुआ है और इसे यूएसए की रसायन घाटी केमिकल वैली के नाम से जाना जाता है, क्योंकि यूएसए में जो बड़ी बड़ी केमिकल इंडस्ट्रीज यूनिट्स जो हैं वो इसी कानवा घाटी क्षेत्र में ही मौजूद है और यहाँ mostly sulphuric acid, caustic soda, ammonia, chlorine, ethylene, chloroform, ether, कांच, कृत्रिम रबर और कृत्रिम रेशम और वस्त्र उद्योग जो है इन सब का विकास इस कानवा घाटी औद्योगिक क्षेत्र में हुआ है। इस कानवा घाटी क्षेत्र के प्रमुख जो औद्योगिक केंद्र है उनमें चार्ल्सटन, निट्रो, बेले, ग्लेन पेरिस ये यहाँ के प्रमुख औद्योगिक केंद्र हैं। नायलॉन का आविष्कार भी इसी कानवा घाटी औद्योगिक क्षेत्र में ही हुआ था। तो ये कानवा घाटी औद्योगिक क्षेत्र देखिए इसमें ये क्लेंडिन है, ये चार्ल्सटन, ये इनके प्रमुख औद्योगिक क्षेत्र जो हम बात करें ये साउथ चार्ल्सटन, मारमटे, बेले, पार्ट, ये हमने अभी बात की, मोसी, ये निट्रो, अल्ब्रास, ये यहाँ के प्रमुख औद्योगिक केंद्र है। नेक्स्ट है मोहाक घाटी ओंटेरियो मैदान औद्योगिक क्षेत्र। मोहाक घाटी ओंटेरियो मैदान औद्योगिक क्षेत्र। इस औद्योगिक प्रदेश के विकास के पीछे जो मेन रीजन है वो ये है कि झील परिवहन, एक तो ये जो यूएसए की ग्रेट लेक्स है, खास करके जो ओंटेरियो लेक है, उस ओंटेरियो लेक के आसपास का क्षेत्र जो है वो मोहाक घाटी ओंटेरियो Industrial Region कहलाता है। तो एक तो ग्रेट लेक्स के आसपास का क्षेत्र होने की वजह से झील परिवहन की इसको फैसिलिटीज उपलब्ध है। दूसरा, ये एक रेल परिवहन और सड़क परिवहन के जंक्शन के रूप में है। तो रेल परिवहन और सड़क परिवहन के जंक्शन के रूप में होने की वजह से भी इसको ट्रांसपोर्टेशन की बड़ी ही अच्छी कंडीशन इसको मिली हुई, इस कारण से इस औद्योगिक प्रदेश का विकास हो पाया है। इस एरिया में कई छोटे-छोटे नगरीय केंद्र, सिटीज जो है वो डेवलप हुई है और वही सिटीज जो है वो मेन यहाँ की इंडस्ट्रियल जो यूँ कह सकते हैं कि बस्तियों के रूप में विकसित हुई हैं। जैसे कि रोचेस्टर में कैमरा, चश्मे और पुरुषों के कपड़े निर्माण के उद्योगों का विकास हुआ। आप ये देखिए इस मैप में ओंटेरियो झील के दक्षिण में मौजूद है ये जो रेड में आपको राउंड में दिखाया गया है रोचेस्टर। तो रोचेस्टर में कैमरा, चश्मे और पुरुषों के कपड़े निर्माण उद्योग का विकास हुआ है। रोम जो है, रोम में तांबा और पीतल इंडस्ट्री का विकास हुआ है। साराक्यूज में सोडा इंडस्ट्री, जूता और टाइपराइटर्स टाइपराइटर्स इंडस्ट्री का निर्माण हो, विकास हुआ है। ये सारा क्यूज आप देखिए राउंड में, मैप में देखिए राउंड में ये सारा क्यूज रोचेस्टर के दाईं तरफ़ यानी पूर्व में। शेन कटेडी में रेल इंजन, लोको इंजन और जो डिब्बे हैं वो बनाए जाते हैं। और इसके अलावा ब्रंट, जैसे मैंने आपको बताया, ब्रंट जो है, ब्रंट भी एक यहाँ का प्रमुख Industrial Region है। तो ये प्रमुख यहाँ की मोहाक घाटी और ओंटारियो मैदान की प्रमुख Industrial Region है। ये आप देखिए नीचे वाले मैप में भी आप देखिए, ये इससे ऊपर जो ये दी गई है, ये जो ओंटारियो झील है, ओंटारियो झील के आसपास का, इसके ऊपर का जो पार्ट है ये कनाडा में कनाडा में आ जाता है और इसके दक्षिण का पार्ट जो ये यूएसए में आ जाता है। तो ये देखिए, ये जो पार्ट है, इस पार्ट के बारे में हम बात कर रहे हैं। ये ओंटारियो झील है, इस ओंटारियो झील के साउथ में ये लिखा हुआ है मोहाक वैली। तो ये जो पार्ट है, ये पार्ट मोहाक घाटी ओंटारियो मैदान Industrial Region कहलाता है। चलिए नेक्स्ट है नियाग्रा प्रपात सीमांत औद्योगिक क्षेत्र। नियाग्रा प्रपात फ्रंटियर Industrial Region. तो ओंटारियो और इरी झील के, ओंटारियो और इरी झील के बीच का जो क्षेत्र है, मध्यवर्ती क्षेत्र है, जिसमें थोड़ा सा पश्चिमी न्यूयॉर्क और ओंटारियो कनाडा का क्षेत्र आता है, यहाँ पर ये Industrial Region जो है डेवलप हुआ है। और इसको जो मेन फैसिलिटीज प्रोवाइड है वो है नियाग्रा जलप्रपात से इसे पानी और सस्ती जल विद्युत जो है वो बड़ी आसानी से मिल जाती है और साथ ही इसके पास ही मौजूद है न्यूयॉर्क की घनी जनसंख्या, तो उसकी वजह से डिमांड जो बनी रहती है, इस कारण से इस औद्योगिक प्रदेश का विकास हुआ है। इस औद्योगिक प्रदेश में <clears throat> chemical industry, धातु शोधन और कुछ और अन्य जो हेवी इंडस्ट्रीज है उनका डेवलपमेंट यहाँ पर हुआ है। इंटरनेशनल बाउंड्री का क्षेत्र है, इस वजह से इस प्रदेश के इस एरिया की दो इंडस्ट्रियल कैपिटल है। यूएसए की तरफ अगर देखें तो बफेलो जो है वो मेन Industrial Region के रूप में या इंडस्ट्रियल सेंटर के रूप में यहाँ पर डेवलप हुआ है। और कनाडा की तरफ यदि हम देखें तो कनाडा की तरफ टोरंटो जो है ये मेन Industrial Region के रूप में डेवलप हुआ है। बफेलो जो सिटी है उस बफेलो सिटी के उपनगर लेकावना में आयरन और स्टील इंडस्ट्री का विकास हुआ है और ये यूएसए के बड़े स्टील इंडस्ट्रियों में से शामिल किया जाता है। नेक्स्ट जो Industrial Region है वो है दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी औद्योगिक क्षेत्र। दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी औद्योगिक क्षेत्र। तो इस औद्योगिक प्रदेश का विस्तार यूएसए के दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी भागों में टेक्सास, लुसियाना, दक्षिणी Mississippi, Florida, Carolina, Georgia, Tennessee और अल्बामा स्टेट में इस दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी औद्योगिक क्षेत्र का विकास है।
टेक्सास और उसके आसपास का जो गल्फ एरिया है, वहाँ पर पेट्रो रिफाइनरी इंडस्ट्री का खूब विकास हुआ है। इसके अलावा पेट्रोकेमिकल, पेट्रो, पेट्रोलियम पर डिपेंड पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री का डेवलपमेंट वहाँ पर हुआ है। अमोनियम फर्टिलाइजर बनाने की इंडस्ट्री वहाँ पर डेवलप हुई है। इसके अलावा कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री का डेवलपमेंट इस क्षेत्र में हुआ है, टेक्सास और उसके आसपास के गल्फ एरिया में। Houston, Dallas, Austin, Fort Worth, New Orleans, Galveston यहाँ के मेन इंडस्ट्रियल सेंटर हैं। फ्लोरिडा की अगर बात करें तो फ्लोरिडा में मेनली फलों की और फूलों की और सब्जियों की पैकिंग इंडस्ट्री का डेवलपमेंट ज़्यादा हुआ है। फ्लोरिडा में फल, फ्लोरिडा जो है यूएसए में फल, फूल और सब्जियों की खेती के लिए, कल्टीवेशन के लिए ही जाना जाता है। तो वहाँ पर इन सभी चीज़ों की पैकिंग की इंडस्ट्री जो है और इसके अलावा कुछ एग्रीकल्चर पर आधारित कुछ और इंडस्ट्री भी यहाँ पर विकसित हुई है। दक्षिणी पूर्वी जो Industrial Region है उसमें अलाबामा राज्य का जो बर्मिंघम है, यहाँ पर आयरन और स्टील इंडस्ट्री का विकास हुआ है और बर्मिंघम में यूएसए का सबसे सस्ता स्टील तैयार किया जाता है। इसका कारण ये कि यहाँ पर आयरन भी बिल्कुल पास है और जो अपलेशन, दक्षिणी अपलेशन कोयला क्षेत्र है वो भी बिल्कुल पास है। तो बर्मिंघम में लोह और कोयला एक साथ मिलते हैं, इस वजह से यूएसए का सबसे सस्ता स्टील यहाँ से तैयार किया जाता है। इसके अलावा बर्मिंघम में केवल आयरन और स्टील इंडस्ट्री नहीं बल्कि कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री और केमिकल इंडस्ट्री का भी डेवलपमेंट हुआ है। बर्मिंघम के अतिरिक्त मोंटगोमरी, कोलंबस, अटलांटा, ऑगस्टा और चार्लोटे ये यहाँ के अन्य प्रमुख इंडस्ट्रियल सेंटर हैं। यहाँ <clears throat> जहाँ पर कि मेनली कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री का डेवलपमेंट हुआ है। एक तो इसको जो फैसिलिटी है कॉटन इंडस्ट्री को यहाँ पर इस एरिया में, एक तो ये कि ये कपास बेल्ट जो है यूएसए की जो कॉटन बेल्ट है उसके नजदीक है। दूसरा जो ये गल्फ एरिया होने की वजह से यहाँ की क्लाइमेट भी जो है ओसेनिक है, यानी समुद्री तटीय जलवायु है, और इसी कारण से यहाँ जॉर्जिया, टेनेसी और कैरोलिना में textile industry, cotton textile industry का डेवलपमेंट हुआ है। एक मेन रीजन ये भी है कि न्यू इंग्लैंड जो एरिया था उस न्यू इंग्लैंड में जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो अब वहाँ से एक तरह से उसका वो माइग्रेट कर रही है और माइग्रेट करके वो आ रही है, वहाँ से स्थानांतरित होकर वो आ रही है दक्षिण की ओर, तो इसका भी उसको लाभ प्राप्त हुआ है। यहाँ के जो इंडस्ट्रियल यूनिट है उनमें एक और फैसिलिटी ये है कि यहाँ पर आधुनिक मशीनरी और आधुनिक तकनीक का प्रयोग किया जाता है, जबकि न्यू इंग्लैंड प्रदेश की जो इंडस्ट्री इंडस्ट्रीज जो हैं उनमें अभी भी पुरानी तकनीक और पुरानी वो यूनिट्स हैं। इस वजह से भी वहाँ से ये जो इंडस्ट्री है वो वहाँ से खिसक कर साउथ की ओर आने की प्रवृत्ति रखती है। तो यहाँ पर मशीनरी और टेक्निक जो है, खास करके दक्षिण और दक्षिण पूर्व का जो भाग है, मशीनरी और टेक्निक नई है, इस वजह से भी इंडस्ट्री यहाँ पर ज़्यादा स्टेबल होने की प्रवृत्ति रखती है।
और ये जो दक्षिणी राज्य हैं यूएसए के, इन दक्षिणी राज्यों में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट जितना तेज गति से हुआ उस वजह से इन्हें सन बेल्ट कहा जाता है। जबकि न्यू इंग्लैंड का जो एरिया और उसके आसपास का जो एरिया है उसे रस्ट बेल्ट कहते हैं, क्योंकि वहाँ से इंडस्ट्री क्या है, स्थानांतरित होकर साउथ की ओर जा रही है, इसलिए उनको रस्ट बेल्ट कहते हैं। और ये जो दक्षिण और दक्षिण पूर्व का एरिया है ये सन बेल्ट कहलाता है। ये देखिए आप मैप में भी देखिए, इस दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी एरिया के बारे में <clears throat> map में <clears throat> दिखाया गया है। तो ये जो है टेक्सास से लेकर और उसके बाद ये पूरा का पूरा ये जो एरिया ये साउथ और साउथ ईस्ट Industrial Region का एरिया है। तो इस मैप में आप ये देखिए, यहाँ पर ये है यूएसए का सन बेल्ट। अब इंडस्ट्री का ज्यादा डेवलपमेंट यहाँ हो रहा है। ये देखिए इसमें ये जो स्टेट मेनली जो है गल्फ एरिया जो है, गल्फ एरिया के आसपास के जो स्टेट हैं वो इसमें शामिल हैं। Texas, Louisiana, Mississippi, Alabama, Georgia, South Carolina, Florida, Tennessee, North Carolina. तो ये जो स्टेट है ये इसमें <clears throat> शामिल है। इसके ही नीचे देखिए आप ये मैप दिया है, इसमें इनके मेन जो सेंटर है उन सेंटर के बारे में, इस Industrial Region के मेन सेंटर के बारे में आपको बताया गया है। टेक्सास में ये डलास और फोर्ट वर्थ, ऑस्टिन और सान <clears throat> San Antonio, इसके अलावा ह्यूस्टन ये टेक्सास में, इसके ये न्यू ऑरलियंस और Montgomery, Birmingham, Atlanta state, Atlanta Alabama state में अटलांटा, बर्मिंघम, मोंटगोमरी, ये जैक्सनविले, ऑरलैंडो और मियामी, रेले और विंसन, नाशविले, रोनके, रिचमोंड, लुइसविले, ये यहाँ के मेन इंडस्ट्रियल सेंटर हैं दक्षिण और दक्षिण पूर्वी Industrial Region के। चलिए नेक्स्ट और लास्ट है यूएसए में औद्योगिक जो प्रदेश है वो है पश्चिमी औद्योगिक प्रदेश। तो पश्चिमी औद्योगिक प्रदेश जो है वो 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा के पश्चिम में मौजूद है और 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा के पश्चिम में यूएसए में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट जो बहुत ही धीमी गति से हुआ है, बहुत कम हुआ है। इसके जो मेन रीजन है उनमें एक तो यहाँ का जो धरातल है, रिलीफ जो है वो अनुकूल नहीं है, धरातलीय विषमता पाई जाती है, ऊँचा नीचा पहाड़ी पठारी क्षेत्र है वो, और क्लाइमेट भी जो है वो भी यहाँ पर पर्वतीय और मरुस्थलीय क्लाइमेट पाई जाती है। तीसरा यहाँ पर इस एरिया में जो पॉपुलेशन है वो भी कम ही पाई जाती है, तो जनसंख्या बसाव भी यहाँ पर कम है। इस कारण से इंडस्ट्रियल जितने भी प्रोडक्शन है उनकी डिमांड कम ही रहती है। इसके अलावा यहाँ पर फंडामेंटल जो मिनरल्स है और जो एनर्जी रिसोर्सेज है उनका भी अभाव है, जैसे कि लो अयस्क हो गया, कोयला, पेट्रोलियम, ये भी यहाँ पर कम ही पाए जाते हैं। तो ये कुछ मेन कारण हैं, इन्हीं कारणों की वजह से यूएसए के पश्चिमी भागों में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कम हुआ है।
यूएसए के 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा के पूर्व का पार्ट ही यूएसए में अधिकांश इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का क्षेत्र है और साथ ही वहीं पर ही यूएसए के बड़ी सिटीज़ और यूएसए की अधिकांश आबादी जो है उसी एरिया में जनसंख्या जो है 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा के पूर्व में ही रहती है, पश्चिम में कम ही रहते हैं, तो इस वजह से इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट भी कम ही हुआ है। यूएसए के पश्चिमी भागों में रॉकीज पर्वतीय क्षेत्रों में अगर देखें तो बिखरे प्रतिरूप में छोटे-छोटे इंडस्ट्रियल सेंटर बने हैं और इनका जो विकास है वो मोंटाना स्टेट, व्योमिंग स्टेट और कोलोराडो स्टेट में हुआ है। तो मोंटाना, व्योमिंग और कोलोराडो स्टेट में बिखरे हुए रूप में छोटे-छोटे इंडस्ट्रियल सेंटर बने हैं। कोलोराडो में अगर देखें तो कोलोराडो में डेनवर, कोलोराडो में डेनवर, ब्रेकनरिज और लीडविले ये मेन इंडस्ट्रियल सेंटर के रूप में यहाँ पर विकसित हुए हैं। एरिजोना में अगर देखें तो एरिजोना में फोनिक्स एक मेन इंडस्ट्रियल सेंटर के रूप में विकसित हुआ है। और पश्चिमी भाग में अगर वैसे देखा जाए तो यूएसए के पश्चिमी भाग में मेन इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट यदि कहीं हुआ है तो वो है प्रशांत तट पर। तो प्रशांत का जो कोस्टल एरिया है, खास करके कैलिफोर्निया का जो क्षेत्र है, वहीं पर पश्चिमी भागों में यूएसए के 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा से पश्चिम में यदि कहीं पर यूएसए में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट पाया जाता है, वो भी अच्छी मात्रा में, अच्छी कंडीशन में, तो वो कैलिफोर्निया में ही दिखाई देता है। यूएसए के पश्चिमी, जैसे मैंने आपको बताया कि यूएसए के पश्चिमी भाग में सबसे ज्यादा यदि इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हुआ है तो वो है कैलिफोर्निया स्टेट में। और कैलिफोर्निया को city of industry, city of industry कहा जाता है और ये दक्षिणी स्टेट होने की वजह से यूएसए के सन बेल्ट में भी शामिल है। यहाँ इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बड़ी तेजी से हुआ है तो इसे ये सन बेल्ट में भी शामिल है। कैलिफोर्निया घाटी में अगर हम देखें <clears throat> तो कैलिफोर्निया घाटी में Los Angeles, San Diego, Sacramento, Silicon Valley, San Francisco ये प्रमुख इंडस्ट्रियल सेंटर के रूप में यहाँ पर विकसित हुए हैं कैलिफोर्निया में। Los Angeles, San Diego, Sacramento, Silicon Valley, San Francisco ये मेन Industrial Region के रूप में यहाँ पर डेवलप हुए हैं। सिलिकॉन वैली जो है, जैसा कि आप जानते हो, सिलिकॉन वैली कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के लिए पूरे विश्व में फेमस है। और इसी यानी कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का दो सेकंड सेंटर है यूएसए के पश्चिमी भाग में, वो है सैन फ्रांसिस्को। लॉस एंजल्स जो है उसको भी आप बड़े अच्छे से जानते हो हॉलीवुड फिल्म उद्योग के लिए, तो ये भी विश्व प्रसिद्ध है। इसके अलावा कैलिफोर्निया में petrochemical industry, petro refinery industry, textile industry, sugar industry, फलों की पैकिंग, मछली पैकिंग, एयरक्राफ्ट इंडस्ट्री, इसके अलावा शिपयार्ड इंडस्ट्री, मशीनरीज और जो इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है उनके निर्माण के उद्योग यहाँ पर विकसित हुए हैं कैलिफोर्निया में। तो पश्चिमी भाग में, यूएसए के पश्चिमी भाग में सबसे ज्यादा इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कैलिफोर्निया में ही हुआ है।
इसके अलावा कोलंबिया में अनाहिम जो है ये मोटर कार निर्माण का, ऑटोमोबाइल का एक सेंटर है यूएसए में। San Francisco, California, Tacoma, Seattle, Washington, Tacoma और सिएटल ये वाशिंगटन में, सैन फ्रांसिस्को कैलिफ़ोर्निया में यहाँ पर शिपयार्ड इंडस्ट्री का डेवलपमेंट हुआ है। आप देखिए इस मैप में आप देखिए, ये हम कोलोराडो के जो यूएसए के पश्चिमी भाग में मैंने आपको बताया कि 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा से पश्चिम में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कम है, जबकि 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा से पूर्व में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट ज़्यादा है। और 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा के पश्चिम में जो कुछ इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हुआ है वो छोटे छोटे सेंटर के रूप में हुआ है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये कोलोराडो में डेनवर जो है, डेनवर, इसके अलावा ये फ्योनिक्स है एरिजोना स्टेट में, और कैलिफ़ोर्निया यहाँ पर सबसे बड़ा Industrial Region के रूप में उभर कर सामने आया है पश्चिमी यूएसए में। इसमें San Diego, Los Angeles, San Francisco, इसके अलावा सिलिकॉन वैली, ठीक है, ये जो है मेन Industrial Region के रूप में यहाँ पर डेवलप हुए हैं। इसके अलावा जो ऊपर की ओर मौजूद जो ओरेगन और वाशिंगटन जो प्रांत है, ऊपर ओरेगन स्टेट में सिएटल और वाशिंगटन स्टेट में जो है पोर्टलैंड, ये मेन इंडस्ट्री के रूप में डेवलप यहाँ पर हुए हैं। ये देखिए कैलिफ़ोर्निया वैली और सिलिकॉन वैली को इसमें दिखाया गया, ये कैलिफ़ोर्निया वैली है, इसमें ये नॉर्थन कैलिफ़ोर्निया, ये आप देखिए सैक्रोमेंटो एरिया है, सैक्रोमेंटो वैली, और ये जो आप देख रहे हो ये सिलिकॉन वैली है। सान फ्रांसिस्को की खाड़ी, San Francisco Bay of San Francisco जो एरिया है, इस Bay of San Francisco area का ये जो पार्ट है जहाँ मैं राउंड कर रहा हूँ रेड कर्सर से, ये सिलिकॉन वैली है। यहाँ पर सिलिकॉन वैली यानी कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का डेवलपमेंट हुआ है। यहाँ भी देखिए आप, ये सिलिकॉन वैली दिखाई गई है, ये आपको मैं आपको बता रहा था San Francisco Bay of San Francisco है, और इस बे ऑफ सैन फ्रांसिस्को के पश्चिमी तट पर, के उसके पश्चिमी तट पर और दक्षिणी तट पर ये बनी है सिलिकॉन वैली, और दूसरा सेंटर ये सैन फ्रांसिस्को में बना है कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का। ये एक बार फिर से यूएसए के मैप में आप फिर से देख लीजिए, यूएसए के Industrial Region जो है, हम एक बार फिर से इनको दोहरा देते हैं। ये ऊपर ही ऊपर, सबसे ऊपर, सबसे पहले न्यू इंग्लैंड औद्योगिक प्रदेश बोस्टन इसका मेन सेंटर है। इसके बाद ये दूसरा मिड अटलांटिक इसी के साउथ में मौजूद है, mid Atlantic, mid Atlantic region, mid Atlantic region Baltimore इसका सबसे मेन जो है इंडस्ट्रियल सेंटर है। इसी के पश्चिम में यहाँ पर मौजूद है New York industrial region, New York जो है ये यहाँ का सबसे मेन इंडस्ट्रियल सेंटर है। और ये क्लीवलैंड पिट्सबर्ग Industrial Region, तो क्लीवलैंड और पिट्सबर्ग, खास करके पिट्सबर्ग जो है यहाँ का मेन इंडस्ट्रियल सेंटर है। इसके अलावा ये मिशिगन और इरी झील औद्योगिक क्षेत्र, ये मिशिगन और इरी झील औद्योगिक क्षेत्र <clears throat> जिनमें कि शिकागो और डेट्राइट ये मेन Industrial Region या सेंटर है यहाँ के। फिर इसके नीचे हमने ओहियो इंडियाना Industrial Region हमने किया था, जिनमें ये आप देखिए सिंसिनाटी, सेंट लुइस और यहाँ ऊपर मौजूद है ये इंडियानापोलिस, ये यहाँ के मेन इंडस्ट्रियल सेंटर हैं। और ये हमने यहाँ पर मोहाक वैली की है, ये मोहाक वैली, तो मोहाक वैली का पार्ट ये यहाँ पर मौजूद है। बफेलो यहाँ का, बफेलो यानी जो नियाग्रा जलप्रपात का क्षेत्र है वहाँ का बफेलो मेन सेंटर है, इससे ऊपर ये नियाग्रा जलप्रपात का क्षेत्र। इसके साउथ में ये दक्षिणी पूर्वी Industrial Region, दक्षिणी पूर्वी Industrial Region जिसमें कि ये बिमिगम जो है, मैं बिमिगम और अटलांटा ये मेन Industrial Region, ये कैलिफोर्निया इसके सॉरी टेक्सास के इंडस्ट्रियल क्षेत्र है। और इसमें फोर्थ वर्थ, ह्यूस्टन, डेलास ये और ऑस्टिन ये मेन इंडस्ट्रियल सेंटर है। और ये कोलोराडो Industrial Region जिसमें कि डेनवर मेन इंडस्ट्रियल सेंटर, ये एरिजोना का Industrial Region जिसमें कि फेनोक्स जो है ये मेन इंडस्ट्रियल सेंटर है। कैलिफोर्निया जो भी हमने किया है जिनमें सान डिएगो, लॉस एंजल्स और सैन फ्रांसिस्को और सिलिकॉन सिलिकॉन वैली ये मेन इंडस्ट्रियल सेंटर। और उत्तरी पश्चिमी तट पर देखें तो वास, वाशिंगटन में पोर्टलैंड और ओरेगन स्टेट में सिएटल ये मेन इंडस्ट्रियल सेंटर हैं यूएसए के। तो यूएसए के इन औद्योगिक प्रदेशों के बारे में हम कंप्लीटली आज इस टॉपिक को हम पूरा कर चुके हैं। और दूसरे तरफ देखिए, इस दूसरे मैप में आप देखिए अलग-अलग जो एरिया है, स्टेट है, उन स्टेट का यूएसए में, यूएसए की जीडीपी में उनका परसेंटेज बताया गया है। तो देखिए आप कैलिफोर्निया का परसेंटेज जो है वो सबसे ज़्यादा 14.8 परसेंट है, टेक्सास का परसेंटेज 9.2 परसेंट है। इसके बाद न्यूयॉर्क का जो है वो 7.6 परसेंट है टोटल जीडीपी में इसका रोल, इसका जो योगदान है। इसके बाद जो फ्लोरिडा है उसका 5.1 परसेंट, इसके बाद इलिनॉइस जो है उसका 4.0 परसेंट, फिर पेंसिल्वेनिया जो है उसका 3.8 परसेंट और ओहियो जो स्टेट है उसका है 3.2 परसेंट। ये वो मेन स्टेट है जिनका कि यूएसए की जीडीपी में मेन कंट्रीब्यूशन है। तो ये आज हमने यूएसए के Industrial Region आज हमने कंप्लीट किए हैं। इसके बाद हम चाइना स्टार्ट करेंगे। चाइना के मोस्टली वीडियोस जो हैं वो खास करके धरातल से रिलेटेड मोस्टली वीडियोस जो है वो रिकॉर्ड हो चुके हैं। वो मैं एक एक करके आप लोगों को शेयर करता रहूँगा। आप कंटिन्यू वीडियो देखिए, अपने घरों पर रहिए, स्वस्थ रहिए, खुद बचिए और अपने परिवारजनों को बचाइए। घर से बाहर नहीं निकलना जब तक कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी ना हो, और यदि बहुत ज़्यादा ज़रूरत के समय अगर आपको घर से बाहर निकलना भी पड़े तो आप मास्क लगाइए और मास्क भी अच्छे से पूरे नाक और मुँह को कवर करते हुए लगाइए। बार बार हाथ धोते रहिए और बने रहिए मेरे साथ, मेरे वीडियो को देखते रहिए और साथ में अपने नोट्स बनाते रहिए। Thank you so much.